Knowledge is power. Information and education is the liberating premise of progress in every child. आजमगर्ड पब्लिक स्कूल, प्लेग्रूप टू क्लास 12, अफिलियेटे टू CBAC New Delhi, जहां बच्चों को पढ़ाई के साथ नैतिक गुणों का ग्यान भी दिया जाता है. आजमगर्ड पब्लिक स्कूल, कोटीला चेक पोस्ट वारनसी, आजमगर्ड रोड आजमगर्ड ये हैं आजमगर्ड के कुकड़ी पुर सखियाओं में विस्तार में पहला Cross Valley International School. Cross Valley आजमगर्ड में अपनी पाच अलग-अलग ब्रांचेस द्वारा स्टुडेंट्स को शिक्षित कर रहा है. Cross Valley School, CBSC दिल्ली मानेता प्राफ स्कूलों में से एक है. Cross Valley International School में क्लास नर्सरी से लेकर 12 तके चात्रों को वेल एजुकेटिड टीचेस दोरा पढ़ाया जाता है. ताकि यहाँ से शिक्षा प्राफ कर रहे स्टुडेंट्स के भविश के साथ कोई खिलवार नहों. टाइल करे 9453-724198 या 9450-1118255 नमस्कार ABC चनल में आपका स्वागत है. मैं हूँ सकीन श्रीवास्तो और आप मेरे साथ देखेंगे आजमगर से जोड़ी खबरें आये नजना लेते हैं अचकी खास खबरों पर. कहते हैं परिच्छा चलती है तो सिच्छक मौन रहते हैं. आजकल कुछ ऐसी ही परिच्छा की घड़ी चल रही है. कुरोना को मौन रहकर जबाब दिया जा रहा है. वो अभी इस खामोसी के साथ कि अपनी दस्तार बचाने के लिए काफी हूँ. मैं निहत्था ही जमाने के लिए काफी हूँ. सभी के मन में यही संकल्प है. जनता कर्षू के दोरान लोगों ने यह संदेश बखो भी प्रसारित भी कर दिया क्यूंके हूशले धैर सैयम के आगे करोना के हूशले पस्त होने तैह है. हलाकि स्थित को अभी नियंतर में बनाय रखने के लिए जिले को तीन दिनों तक लागडाउन कर दिया गया है. अलामा अन्य सभी दुकाने पूरी तरह से बन रही. लागडाउन के पहले दिन कुछ घंटों तक आवाजाही थोड़ी तेज दिखी लेकिन प्रसार्शन की सक्ति के बाद सड़कों पर सन्नाटा पसरने लगा. सड़कों पर उन्हीं को आवाजाही की रियायत दी गई जो वास्तों में आवस्ते खरदारी अध्वाई इलाज वद्वा के लिए निकले थे. सुबा की चहल पहल के बाद पूरा सहर लाक्टाउन हो गया. रोजी रोटी के लिए निकले दिहारी मजदूरों को भी एक जगए कत्र नहीं होने दिया गया. कर्फ्यू के पूलिस वाले भी आप लोग को मना किये हैं. वहीं दूसे तरफ लाक्टाउन में सब्जी, फल, दवावों, किराना की दुकानों से लोगों को आसानी से सामानों की आपूर्ति पुर्व की भाथ ही होती रही. व्यापारी संत्र प्रसाद अगरवाल ने बताया कि दुकानों में प्रवेश से पुर्व सभी को सेनिटाइज किया रहा है. अनावस्य भीर नहों, इसके लिए दुकान के अंदर सीमिस संख्या में लोगों को प्रवेश दिया जा रहा है. अवश्य चीजें जैसे किराना है, गल्ला है, दवा है, ये दुकाने खोली गई हैं, उससे आवश्य वाली चीजें लोग दुकानों पर आ रहे हैं, और सामान ले जा रहे हैं, हम दुकान पर सेनिटाइजर लगाए हुए हैं, सब के हाथ में लगवा करके, और अपने दु हमारी की चलते हैं, उतरपेश की सोलह जिलों में लागडाउन कर दिया गया है, उनमें से एक जिला tipping आजमगरवी है, जेहां लाघडाउन किया गया है, इस लागडाउन के दवरान किन बातों का ध्यान जंता को रखना है? इस बात को जिलातकारी ने किस पष्टू से बताय वहीं यह भी देखा गया कि काफी लोग इस लागडाउन को नजर अंदाज कर रहे हैं इन लोगों पर लागडाउन का कडाई से अनुपालन कराने के लिए जिलादकारी ने निज़िश दिये वहीं बीमार और बहुत ही जरूरी काम से आवाजाहिक करने वालों को कुछ हिदायत के साथ छुड़ दी गई है आजमकर के प्रशासन ने किसी इमर्जेंसी के समय ही प्रशासन से अनुमती लेकर अब सीमी संख्या में निकलने का आदेश जारी किया है वहीं किसी बीमार को ले जाने के लिए डायल 112, 102 वा 108 का है इस्तिमाल होगा आटो साइकिल वारिक्षा पर पूर्ण रूप से प्रदिबंध है डियम आजमकर ने बताया कि आदेश के उलंगन पर धारा 188 आए किसी के तहत करवाई होगी जिलातकारी के निर्देश के बाद एस्पी आजमकर ने थी वारलेस के माध्यम से जन्तपत पुलिस को सक्त कारवाई का निर्देश दिया इसके बाद सड़कों पर पुलिस ने वाहनों को रोक कर चेकिंग शुरू कर दी डियम ने इस परिश्ट किया कि सभी साजुनिक और निजी परिवहन पर रोक है विश्टिस प्रसित्यों में जिला प्रशासन से अनुमते लेकर वाहन का उप्योग कर सकते हैं इसके लिए कलिक्टेट भवन में कंट्रूल लूम की भी स्थापना की गई है केवल आवश्टिक वस्तों के वाहनों की आवाजा ही रहेगी फल, सब्जी, अनाज, वद्दवा के लिए छूट है इनको खरीदने के लिए पैदल ही जाना होगा और अपने रिहायश्टि लैके की नेज़्दी की दुकान से खरीच सकते हैं सभी दुकान प्रतिस्ठाब बंद रहेंगे सारव्यनिक परिवहन भी बंद है हनावश्यक व्यक्तिकत परिवहन भी बंद है अगर कोई व्यक्ति किसी इमर्जेंसी के काम में वाहन की सुविदा की अवश्यक्ता समझता है तो उसके लिए 102, 108, 112 की सुविदा भी दी जा सकती है और विशेस परसितियों में उसे कोई लगवार निवनतम व्यक्तियों की संग्या के साथ अनमती हो सकती है कोई भी धार में कारिक्रम साइटक, सांस्कृतक, खेल की गूस्टियां भी नहीं होंगी लोगों से अनरोद है कि यह लोग के हित के लिए इसलिए घरों पर रहें और मेडिकल स्टोर या आवश्यक जनरल स्टोर में किसी खरीद फरोग के लिए जाना भी है तो पैदल और नेरेस स्पॉट जो है संक्रमण में किसी प्रकार की कोई इस्तिती संक्रमण की नहीं कोई बिमार है अगर वो हस्पिटल तक जाना चाहता है तो इसकी टेंपो और सारे साधन बंद है तो वो अगर फोन करेगा तो एक सब्दो एक सो आट की गाड़िया उसके लिए उपलब दोंगी इसके लिए हमों आईसी को फोन कर ले हो या एस्टीम को फोन कर ले हो एक सो बारा नंबर के लिए भी इस्पी साहब ने विवस्ता की है कि पुलिस के लोग भी उस विमार विक्ति को अगर कोई विशेस परसिती है तो कंट्रोल जो है उसमें बात करेंगे एडियम यह हमारे उससे संपर करेंगे वो गुणावबुण पर विचार करते हैं उनको पर्मिशन दें करवाई क्या हुए अगर करते हैं तो एक सो अठासी आइपीसी में दंड़नी अपराद हैं फिवर्द अफयार होगी सक्क्राइबुण कोरोना वारेस के बढ़ते प्रभाव के चलते आजमगण में उत्तरप्रस सरकार ने लागडाउन घुसित कर दिया है लागडाउन के दोरान दैनिक उपियोग की आवश्चक वस्तों को छोड़कर सभी दुकाने बंद हैं सटकों पर वहानों के चलने पर रोख है संकट की इस घड़ी में जिला प्रशासन के नर्रेस पर मरीजों की मदद के लिए जिला महिला अस्पताल के चिकिस्तक आगे आये हैं अस्पताल के चिकिस्तक मोबाईल और वाटसप पर मरीजों को सलाह देंगे इसकी जनकारी देते हुए महिला अस्पताल के बाल रोख बिशिश्तक डॉक्टर निरसर्मा ने बताया कि कुरोना के संक्रमन को रोखने का एक मात रुपाय है कि हम साउधानी बरतें घरों से न निकलें कहा कि अगले दस दिन देश्त के लिए चिंता जनक हैं लागडाउन में घरों पर रहकर को हम हरा सकते हैं उताय कि मरीज अस्पताल में दर्ज डॉक्टरों के नंबर पर संपर कर सलाह ले सकते हैं डॉक्टर सर्मा ने कहा कि बच्चों के बिमार होने पर बच्चे की उम्र, वजन और तकलिफ लिखकर उनके वाटसप नंबर पर फेज़ दें एक घंटे के अंदर उचित प्रामर्स बता दिया जाएगा इक कोरोना वारस पुरे विश्ट समधाय में और भारत में ये बिमारी महमारी के रूप में फैल रही है और भारत इस समय स्टेज 2 में है, स्टेज 2 में होता क्या है कि जो बाहर से लोग आते हैं, उनके संपर में जो लोग भी आते हैं, उनको जो है, ये बिमारी होने का खत भारत अभी stage 2 में हैं इसके बाद stage 3 शुरू होता है stage 3 में समधा या community या social gathering या जहां पर लोग इकठे होते हैं एक दूसरे से फैलने का डर रहता है तो इसलिए आप सभी से यह अनुरोध है कि आप सभी लोग अपने घर में रहें बहुत आवश्यक हो या आपात इस्तितियो तो इसी इन ही परिस्यतियों है घर से बाहर जाएं अनावश्यक जगा-जगा इकठे होना घूमने जाना शॉपिंग करना यह इन चीजों को एकदम ही बंद करना है क्योंकि अभी तक जो इस्तिय है अगर भारत तीसरे stage मिचा जाएगा तो इस मामारी को रोखना सभी का बह घर से बाहर न निकले बहुत आपाती सिती हो बहुत किसी प्रकार की तकलीफ ऐसी सिती हो जो की जीवन के लिए खत्रा हो तभी अस्पताल आए अत्वा या आपने phone से भी डॉक्टर से बात करने कोशिश करे हैं और उनसे समपर्ग में रहें कम से कम घर से बाहर निकले और क सामने वाले को बीमारी है कि नहीं हूँ इसलिए ये हमको मान के चलना है कि सामने वाले को बीमारी हो सकती है और अपना बचाव हमको खुद ही करना है इसलिए आप कहीं भी बाहर न जाएं अपने घर में सुरक्षित रहें और कोई भी बाहर से आता है कि कोई भी रिश्दार ह अगले हफते दस दिन भारत के लिए बहुत चिंटा जनक है यह एक ऐसा समय है कि हम हमारी जम्दारी है कि हम इसको रोग सकते हैं अपना बचाओ आज हमारे अपने ही हाथ में है अगर हम इस सिति को काबू पाल दिये तो हम सिति स्थी को हराप आएंगे अन्यता आगे जो इस्तिती आगी वो हम सब के हाथ से बाहर चली जाएगी तो बच्चे के उम्र, बच्चे का वजन और बच्चे को क्या तकलीफ है आप मेसेज कर देंगे, जिस भी डॉक्टर को मेसेज करेंगे वो आपको उसका उत्तर दे देगा अगर किसी बच्चे को किसी भी पकार की कोई तकलीफ होती है तो आप घर पर रहें, मुझे आप मेसेज करें, वाटसप मेसेज कीज़ कीज़े मैं आधिय से एक घंटे में इसका उत्तर अवश्य दूँगा मेरा मोबाइल 24 घंटे, आन रहता है और कोशिच कीज़े, आप घर पर रहें, बाहर ना निकलें देगे इस बीमारी में तेज बुखार के साथ सुखी खांसी आती है और इस बीमारी में एक अच्छी चीज़ है कि असी प्रचत लोगों को होने के बाद पता भी ने चलता है जैसे नॉर्मल सरदी जुखाम होता है वैसे ही होता है और वो ठीक हो जाते हैं जब घर से न बाहर निकलें और घर में ही रहें इसकूलों की बंदे, जनता कर्फ्यू और अब लागडाउन की इस्थित में लोग खुद को घरों में सुरचित रख रहे हैं भोले भाले बच्चों के लिए तो इस्थित कैज जैसी हो गई है ऐसे में समय का प्रबंधन सभी के लिए चुनोंती पूर्ण को चला है इलाधिकारी नागिन प्रसाद सिंग ने इस्थित को समझते हुए लोगों को अपनी अपील के जरिये या संदेश्थ प्रिसित किया है कि इस्थित को सकारात्म कुरूप से लें ये सोचें कि महमारी आपको वक्त दे रही है अपनों के और करीम होने का इस गोल्डेन अपर्चुनिटी का लाव उठाएं परिवार के साथ बहतर वर गुर्वत आपको समय विताएं खासकार बच्चों से उन्होंने अपील की है कि वे एक सेतु का काम करें अपनी रशनात्मक्ता, हुनर, हावी वर गद्विधियों के जरिये परिवार को नए आयाम वर होजपूर्थी प्रधान करने का कारण बने के बाजार और आर्थिक गद्विधियां कोरना के रोकथाम को देखते हुए और भीड के नियंत्र और विरेमित करने की दश्यते से अभी है यह आदेश पारित हुए हैं और पारित हो सकता है कि अगर रोख थाम के लिए और अधिक प्रयास करने हो तो अब दिम्एवढ्दि हो सकती कि इसलिए मुख्यत यह जो चातर चात्रा है विद्यारत है उनके दिमाग में विद्याले न जाने पर एक मानिसिक रूप से एक अवसाद की स्थिति आती है कि 15 दिन स्कूल बंद हो गया, 20 दिन स्कूल बंद हो गया, इसको हम कैसे प्रबंधन करें और उसी तरह से बहुत सारे बाजार बंद होने पर जो लोग दुकानों में दिन पर बैठते थे, गद्विदियों मे लगे हुए थे, वो घर पर रहेंगे, तो एक परिवार में रहने के बाद हापस घर के अंदर का जो आंतरिक केमेस्ट्री है, उसके लिए बहुत अच्छा प्रबंधन की आवश्यक्ता है, उसके लिए सबसे बड़ी भूमी का बच्चे निभा सकते हैं, अगर बच्चे ज चाहे वो किसी भी तरह के intellectual debating का talent है, चाहे वो पुस्तकों पर अध्यान करके पुस्तकों की synopsis पर debate करने का talent है, ये जो talent है, जो creativity बच्चों के अंदर होती है, उनके अंदर जिग्यासा भी होती है, जिसको स्कूल बंध होने पर आयाम मिलने की समभावना समाप्त होती है, अ एक सामोहिक रूप से उस talent को एक integrated रूप में अगर family affair बना दे, तो उनके लिए भी अपनी constructive engagement होगा, रचनात्मा रूप से जुडएंगे, और उनके mother, father, दादा, दादी भी उससे जुडएंगे, तो जो ये गत्विदियों को बंद होने से एक लगातार, दोई विकल्ब उ परे हटना है, मस्तिस्क को स्वस्त, रचनात्मक दिशा की और मोड़ना है, तिस बच्चों के creative talent को family का affair बनाने की जरूरत है, इसको मैं आपके माद्यम से इसलिए पूरे जन्पदवासियों से नरोध करूँगा, कि अपने बच्चों के creative talent को मौका दे, ये opportunity है, बहुत सार गारजियन्स अपने बच्चों से बात नहीं करते थे अपनी बस्तताओं में, बाजार की बस्तता में, दुकान की बस्तता में, नौकरी की बस्तता में, गद्विदियों की बस्तता में, ये वक्त उनको दे रहा है, ये महामारी उनको एक वक्त दे रही कि अपने बच्चों को जाने अपने बच्चों के टालेंट को समझें और उनके टालेंट के साथ खुद को भी जोड़ें हो सकता है कि यह अपार्चुनिटी उनको यह जो चुनोती है एक परिवार में एक बहुत ही बहतर समन्व है और बच्चों की विकास के ग्रोथ के लिए बहतर आयाम को ले कर कर रहे हैं बिना जिलातकारी के बयान या सीमो की पूश्टी के ये पोटल जहाना गंज में कोरोना सिबाउत महराज गंज और बिलेरिया गंज में कोरोना संदिक्द पाया जाने की भ्रामक खबर प्रसाइद करके अफवा फैला रहे हैं और पत्रकाइता का मखौल उड़ा कर रहे हैं ऐसे न्यूज पोटल और सोसल मेडिया पर ब्यक्तिकत पोश्ट करने वालों पर जिला प्रसाशन सक्त हो गया है दियम ने पुलिस अदिक्षक को आदेश दिया है कि इन पर फाई यार दर्ज कर सक्त कारवाई की जाए अभी मेरे संग्यान में आया है कि कुछ न्यूज पोटल अनावश्य ग्रूप से महराज गंज बिलरिया गंज शेत्र में कोर्णा संदेग्द कोर्णा मरीज मिला इस तरह के समाचार चला रहे थे पैनिक क्रियेट कर रहे थे और जहाना गंज में मौत दिखा दिये थे ऐस इसे लोगों के विरुद्र हमने पुलिस अधिक्षक को आदेश किया है और उन्होंने इस्पेक्टर को मेरे सामने ही आदेश कर दिया है सीमस आपको भी बताया हमने कि लिखत रूप में वहाँ भेज देख सुचना कि यह गलत रिपोर्ट है जिसके आधार पर इस्पेक्टर रे फैयार दर्च कर रहे हैं उनके खलाब और जो भी इस तरह का गलत समाचार देगा बिना पोस्ट हुए है उनसे मेरा अनरोध भी है कि मीडिया एक बहुत ही समेदंशील है चाहे वो प्रिंट मीडिया हो एलेक्टॉनिक मीडिया हो चाहे सोसल मीडिया हो या कोई इंडिविजबल भी अगर कोई पोस्ट करता हो एक रिस्पॉंसबल सेटिजन की तरह विहाब करें ऐसी महामारी और ऐसी परिस्थितियों में जिम्मेदार नागरिक की रूप में विहाबर करना चाहिए जिससे कि जहां ये भी आवश्यक है कि अगर कोई सही मरीज है तो उसका पारदर्शिता से इलाज हो वहीं ये भी जरूरी है कि गलस समाचारों के प्रेशन करने से आस पास के इलाकों में लोगों में पैनिक और भय नव्यापत हो ये जिम्मेदार नागरिक की रूप में ये भी उनको ब्यवहार पेक्षित है और मीडिया एक आम आदमी से अधिक जिम्मेदार होना चाहिए क्योंकि उनकी बातों पो लोग यकीन करते हैं विश्वास करते हैं अगर फिर भी हमारे इस अपील के बाद भ जोर बढ़ रहे हैं इसे बीच यूपी गेमवोख मंतरी योगी आदेतनात ने प्रदेस में 15 जिलों में लागडाउन का ऐलान किया है इन जिलों में 23 मार्च से 25 मार्च तक लागडाउन रहेगा इन 15 जिलों में आजमगर भी सामिल है जिलातकारी नागित प्रसास सिंग न पेट्रोल पंप, दवाई की दुकाने, ट्रांस्पोर्ट, कोरियर, वेर हाउस और पैथलोजी लैब, डॉक्टर, क्लीनिक, सभी प्राइबेट और नेजी हास्पिटल इस प्रतिबंद से मुक्त रहेंगे इसके साथ ही जिलातकारी नागित दाबे, मिश्ठान भंडार, ज जलपान ग्री, रेश्टोरेंट, काफी हाउस, चाठ, स्नेक्स की दुकाने, आइसक्रीम पालर, तंबाखु, गुटकावा, चाय पान की दुकाने 31 माज तक बंद रहेंगी समस्त गत्विधियों से दूर रखते हुए, अपने घरों पर रहें, अपने परिवारों के बीच रहें, यह बहुत अच्छा संकेत है और उनकी संवेदन श्रीलता के उतकृष्टता का परिचाय की, इसलिए उनको मैं बदाई दूँगा और धन्यबाद दूँगा, साथ ह इसलिए जुकि जिस तरह का ये फेज 3 की संभावनाओं को देखते हुए, एक जो विशलेशन है कि ये समय कॉमुनिटी ट्रांस्मिशन को रोकने का है, जो माइगरेंट्स हैं जो कलकटा में या दूर देशों के लोग भी हा रहे हैं, कापी संक्या में, और उनके कॉंटेक मार्केट प्लेसिज याने एक्टिविटी प्लेसिज से बढ़ सकते हैं, इसलिए इसको दिश्टकत रखते हुए, यद्यपी मेरे जनपद में कोई कोरना पॉजिटिव नहीं है, लेकिन ऐसी संभावनाओं पर पहले से ही अंकुष और नियमन किया जाए, इसके लिए हमने एक आदेश किया है कि समस्त अस्थाई और अस्थाई दुकाने पूरे जनपद की, चाहे वो किसी भी ग्रामीर जगर पर हो, चाहे नगर पंचायत में हो, चाहे नगर पाली कांग हो, चाहे जिला मख्याले पर हो, वो सभी प्लेसेज अस्थाई अस्थाई दुकाने बंद रहेंगी मात्र जो इमर्जंसी सेवाएं होती हैं जैसे किराना है अनाज का स्टोर है जर्नल स्टोर है मेडिकल स्टोर है कोरियर है हॉस्पिटल्स है पैथालोजी लैब है या फॉल और सबजी के ठेले या कोई दुकान जो बिलकुल आवश्यक रूप से जीवन जीने के सित्र पढ़ाली की जो कोटे की दुकान कैं वो खुलेंगी बाकी समस्त दुकाने 23 25 मार्च को बंद रहेंगी ताकि भीड को नियंत्रित और निमित कि अजासके इसके अलावा जो में स्टान बंडा रहे हैं जो धाबे हैं जो रेस्टोरेंट हैं जो पारलर हैं जो चाय की दुकाने हैं, जो पान की दुकाने हैं, गुटका, तंबाको बेचने वाले जो दुकाने हैं, आइसक्रीम की जो दुकाने हैं, इस तरह कि जितने भी शाप्स हैं जहां पर की भीड की संभावना होती है, गॉसिपिंग जहाँ जादा होती है, उन जगों को हमने 31 मार्च तक के बंद करते हैं और 23, 24, 25 को जो दुकाने बंद किया है इमर्जेंसी से वाँ को छोड़कर उस पर हम 25 को पुने विचार करेंगे परसितियों को देखते हुए अगर extend करना होगा तो करेंगे जनता से मुझे अपील यह है कि जो उनकी आवस्यक सुविधा की चीज़े हैं जो जी कानपान की चीज़ें अनाज है किराना store है वो चुकी निरंतर खुले रहेंगे इसलिए किसी पैनिक की ज़रुद भी नहीं है किसी होर्डिंग करने ज़रुद नहीं है वो हम बंद नहीं कर रहें इसलिए वहाँ पर बहुत आपाधापी भी ना करें कि जैसे बाकी दुकान किराना और सबजी और मेडिकल स्टोर की खुली रहेंगे अगर पब्लिक यह सपोर्ट हमको करेगी कि वहाँ पर बहुत ही नियमित धंग से रिगुलेटेड वे में क्राउट को बिना बढ़ावा दिये हुए एक सेल्फ डिसिप्लेंड रिस्पॉंसिबल सेटिजन की तरह अगर वो विहाइब करें यह ब्यवस्ता हमने किया है साती जो सेमी बॉयल्ड मीट फ्रोजन मीट जो कुछ बाजार में कभी बिखते हैं उसको हमने पूरी तरह प्रद्वंदित किया है और खाद्य सुरक्षा अधिकारियों को एक्टिवेट किया है कि जो इमर्जेंसी सेवाओं के लिए भी जो खुली रहेंगे दुकाने उनके खाद्य वस्तों के मानकों के अनुसार दिरंतर जाच करेंगे ड्रग इंस्पेक्टर को हमने अलग से आदेश किया है कि मेडिकल स्टोर के दवाओं की जाच करेंगे ताकि स्पाइरी डेट और प्रद्वंदित दवाइन अभी के हॉस्पिटल्स में मैंने अनुरोद किया है प्राइवेट हॉस्पिटल्स को भी कि वो ओपीडी को रोकेंगे नहीं बहुत जगह समस्या रही है कि डॉक्टर्स खुद अपनी सुरक्षा के लिए ओपीडी को लिमिटेट कर रहे हैं या उससे पलाइन कर रहे हैं इस डूटी से उनको भी मैंने लिखित रूप से आदेश इसले कर दिया है कि अगर वो पलाइन करते हैं अनावश्यक रूप से अवाइट कर औरो या कोरोना के संदित लोग पेशंट आते एं उनके लिए डेडिकेट अलग ब्युस्ता हो औरने मरीजों के लिए वो अलग ब्युस्ता करें काउंटर की जिससे की जो अन्य मरीज हैं बहुत ही सीरियस हैं तो उनकी इलाज करें आन्ने था उनको चिकस्यी परामर्ष द कि उनको वाटसप सरसला देने कोसिस करें जो टेकनोलोजी सिस्टम में कोई ज़रूरत नहीं के क्राउड बनें प्रधानमंत्री नयद मोदी के आवान पर कुरोना वाइरस से बचने के लिए जनता कर्फिव का आजमगड में जबर्जस असर देखने को मिला इतनी एतिहासिक बंदी आजमगड में इससे पहले कभी देखने को नहीं मिली थी सुबह साथ बजे से ही शहर के बेस्तम इलाकों में भी सनाटा पस्टा रहा जैसे ही शाम को पाँच बजे पीम की अपील पर डॉक्टरों, स्वास कर्मियों, प्लिस कर्मियों और मेडिया कर्मियों के सम्मान में लोगों ने अपने अपने खरों में ताली, थाली, घंटी, घडियाल और शंख बजा कर आईभादन किया बजाएक, स्वास वाच्टरो रॉक्टक्ष, पारे शंग बजाश्यों तो верхhand星 지jść क्ना ड्राली, hireने प्लिस कर्मियों, स्वाद फ vois याजें एकतश जैसे ही शैसे कि अपने जैसे कांटी स्वास कर्मियों, स्वासरा ही साफ एक्श हम एाप बजा़रे हैं का। झाल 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 लोगों का आविबादन कर रहे हैं। अच्छा एक तरीका, एक माध्यम। उनके एक आवहन पर आज पूरा देश कलम बंग है। इस बात की बड़ी प्रसंसा है, लोगों में चर्चा है और बहुत अच्छा लगा। और इसे हमारा देश जब स्वस्थ होगा तभी स्वारा समाज अच्छा होगा। ये मोजी जी के करोना वारस पे जो लगडाउन हुआ, आजमगर्ड, यूपी, आल और इंडिया पुरा बंध होने का, इसका हम समर्थन करते हैं और करोना वारस भगाने का उकरेंगे। और बहुत ही अच्छी बात है कि मोजी जी के एक आवाहन पे हम सब लोग क्या कहते हैं, लगे हुए हैं और करोना वारस को भगाने के लिए, और हम लोग ने प्रसाशन को, सफाई वाले कर्मटारी को, मीडिया और लोग को धन्यवाद देंगे, कि इस आवदा में हम लोग का साथ दिये, आगे बढ़ घर करके काम कर रहे हैं, और हम लोग ने पांच बजे मोजी जी के आवाहन पे सारन बजा करके, ताली बजा करके, उन सभी का स्वागत किया है, जो हम लोग के साथ में हैं, मीडिया वाले, प्रेस वाले, साम पांच बजे, साम पांच बजे, पांच मिनट तक अपने च्छतों पर ठावियों से, संग से, उनका सम्मान करें, इसलिए हम लोग उच्जानता कर्फुल को सफ़ल बनाने के लिए ये सब कर रहे हैं,